नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दिनांक 19 अप्रैल 2023 से एक बहुत ही अद्भुत संयोग का निर्माण हो रहा है। मित्रों, ऐसा संयोग जो आपकी जिंदगी में खुशियों की बौछार लेकर आएगा। आपने सोचा भी नहीं होगा कि अचानक से जिंदगी पलट जाएगी। वीडियो बहुत खास होने वाली है। आइए सबसे पहले अगर मित्रों नजर डाले पंचांग पर तो 19 अप्रैल को बुधवार का वार है। साथ में वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और मित्रों रेवती नक्षत्र है। और आप सभी को बता देते हैं कि वेधृति एवं विष्कुंभ नामक योग का निर्माण हो रहा है। वहीं मित्रों सूर्य की जो स्थिति रहेगी वह मेष राशि पर रहेगी, तो दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह मीन राशि के उपरांत मेष राशि पर संचार करेगा। तो मित्रों ऐसे में सूर्य और चंद्रमा की एक ही ग्रह में उपस्थिति होने के कारण आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं मित्रों। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरुजी कहते हैं कि जैसे जैसे आयु बढ़ती है तुम्हें यह एहसास होने लगता है कि तुमने व्यर्थ ही उन लोगों को महत्व दिया था जिनका तुम्हारे जीवन में कोई योगदान था ही नहीं। मित्रों जैसे जैसे हम जीवन में आगे बढ़ते हैं हमें पता चलता है कि किन चीज़ों को हमने अहम योगदान दिया था और किन चीज़ों में मित्रों हमने कानातानी की थी। क्योंकि ज़िंदगी में जब हमें जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वह तो पास नहीं होती है, लेकिन जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है वह हमारे पास ढेरों मात्रा में पड़ी रहती है। तो बस ज़िंदगी का भी यही एक असूल है मित्रों। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। सबसे पहले तो मित्रों वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में तीन बार ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः अवश्य लिखिएगा। वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय भी लेकर आए हैं। तो सबसे पहले तो मित्रों अब बात करते हैं कि 24 घंटों के समय की शुरुआत कैसी होगी। नज़दीकी संबंधियों को उपलब्धि मिलने से आपके जीवन में भी एक अलग ही तरह के प्रसन्नता का माहौल रहेगा, क्योंकि मित्रों आप वह व्यक्ति हैं जो दूसरों की खुशियों में खुश होते हैं। आप किसी की उपलब्धि से जलते नहीं हैं और आपका यही गुण लोगों को काफ़ी प्रिय है। समारोह में आपको मित्रों जाने का मौका मिलेगा, लेकिन समारोह के दौरान आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखने की सलाह दी जाती है। मित्रों सबका सम्मान आपको मिलेगा। घर में मेहमानों की आवाजाही बढ़ सकती है। कुछ लोग ऐसे होंगे जो आपके साथ मित्रों कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ेंगे। किसी पर ज़्यादा भरोसा करना इस वक्त नुकसानदायक साबित हो सकता है। यदि आप भरोसा करें तो बहुत सोच समझ कर करें, क्योंकि भरोसा एक ऐसी चीज़ है मित्रों जिसे यदि जीवन में एक बार कर लिया जाए और जब वह टूटता है तो बहुत दर्द होता है। मित्रों बेहतर होगा अपने फैसलों को तवज्जो दें। घर के बड़े लोगों की सेहत का ध्यान रखने की जिम्मेदारी आपकी है मित्रों। आपको घर के बड़े बुजुर्ग और माता-पिता की सेहत का ध्यान रखना होगा। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि मित्रों पैसा उधार लेने की स्थिति इस वक्त बन रही है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि यदि पैसा उधार ले रहे हैं तो उसी मात्रा में पैसा उधार लें जिस मात्रा में आप पैसों को चुकता कर सकें, क्योंकि मित्रों यदि आपने अपनी चादर से ज़्यादा पैर फैलाए तो दिक्कतें बढ़ सकती है। पति पत्नी के बीच सुखद संबंध रहेंगे और प्रेम संबंधों में भी मधुरता रहेगी। महिलाएं खास तौर से अपनी सेहत को लेकर अवेयर रहें और किसी तरह का इन्फेक्शन भी आपको हो सकता है।
मित्रों, चिंताएं रहेगी, ऐसा बात नहीं है कि समय पूरी तरह से सकारात्मक है, चिंताएं रहेगी, लेकिन आप केवल काम पर ध्यान देने की कोशिश करेंगे। आपके द्वारा किए गए काम के जरिए अन्य लोगों को प्रेरणा मिलेगी और इस कारण परेशानी का सामना करना संभव हो सकता है। पैसों से जुड़ी जो समस्या आपको महसूस हो रही है ना मित्रों, यह समस्याएं बहुत जल्द दूर होगी। उसे दूर करने के लिए डिसिप्लिन बनाए रखें और लोगों के साथ वाद विवाद उत्पन्न बिल्कुल भी ना होने दें। संभावनाएं वैसे तो बन रही है, लेकिन आप देखेंगे मित्रों कि वाद विवाद दूर होंगे। और बता देते हैं कि मित्रों, अपने काम को बेहतर बनाने के लिए जो स्किल्स आपको कमज़ोर लगते हैं उनमें थोड़ा सा सुधार करने की ज़रूरत है। परिवार के लोगों के कारण रिलेशनशिप से संबंधित चिंता आपको हो सकती है। फिलहाल इसका विचार बिल्कुल भी ना करें। आपकी सेहत ठीक रहेगी। पुरानी तकलीफ दूर करने का मार्ग प्राप्त होगा। और बता देते हैं कि किसी कार्य के पूरा होने से आप बहुत खुश रहेंगे। काम जो लंबे समय से रुका हुआ था, आगे नहीं बढ़ रहा था, आपने एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा दिया था, वह काम इस समय के अंतराल में पूरा होगा। यह समय आपके लिए पूरी तरह से अनुकूल है। व्यापार के सिलसिले में आपको मित्रों बहुत ही बढ़िया एवं बेहतरीन नतीजे मिलेंगे। आमदनी में से कुछ पैसा आप भविष्य के लिए बचा सकते हैं और वादा पूरा न कर पाने से आपके मित्र आपसे नाराज हो सकते हैं। तो मित्रों, यहाँ पर गलती जो है वह आपकी है। आप कभी भी ऐसे वादे बिल्कुल ना करें जिन्हें निभाने में आप सक्षम ना हो, क्योंकि मित्रों जो वादे हम निभा नहीं सकते हैं वह वादे हमें बहुत दुख देते हैं। तो आइए एक छोटा सा उपाय मित्रों आपकी जिंदगी संवार देगा। बिस्तर छोड़ने से पहले बोलें यह तीन शब्द। रोजाना जब भी आप सोकर उठें सबसे पहले भगवान का ध्यान करें। उसके बाद मात्र तीन शब्द बोलने से आपके तीन ग्रह अच्छे हो जाएंगे। अपने माता पिता का नाम चार बार जी लगाकर बोलिए और अपनी माता का नाम तीन बार जी लगाकर बोलिए। अपने गुरु का नाम तीन बार जी लगाकर बोलिए। सूर्य, चंद्र और गुरु ये तीनों ग्रह शुभ फल देना शुरू कर देंगे। मित्रों, एक उपाय है नौकरी पाने का।
नौकरी यदि आपकी नहीं लग रही है, यदि आप लोग भी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, इसके बावजूद भी नौकरी नहीं लग पा रही है, तो आपको किसी भी मंगलवार या शनिवार के दिन हनुमान जी को चने और गुड़ का भोग लगाना चाहिए। एक और सिंदूरी झंडा चढ़ाना चाहिए। इससे आपको मित्रों जीवन में धीरे धीरे लाभ मिलेगा और यह लाभ आपकी ज़िंदगी को संवार कर रख देगा। मित्रों, तो यदि आपको वीडियो में गुरुजी द्वारा बताए गए सटीक राशिफल एवं चमत्कारी उपाय अगर पसंद आए हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा।